नमस्कार दोस्तों आप सभी का मेरे नए वीडियो में स्वागते आज की वीडियो क्लास 9th Maths NCRT Chapter 13 Exercise 13.2 Question No.8 लिखा हुए है in a hot water heating system, hot water heating system है टीक है, hot water heating system है, there is a cylindrical pipe है, एक cylindrical pipe है, ठीक है, cylindrical pipe है, length है, देखिए 28 इसकी length है, cylindrical pipe की जो length है, वो 28, 28 meter and diameter is, diameter है, 5 centimeter, ठीक है, find total heating surface of system, देखिए यह diameter है, यह देखिए अलग अलग है, यह centimeter है, मीटर में है पहले मीटर और centimeter, दोनों सेम करने है आपको, ठीक है, यहाँ पर लिखा वाया है, find the total heating surface of system दिखा वाया है, तो यह diameter है, 5 centimeter, radius, d divide 2, radius d divide 2, 5 over 2 हो जाग़ी, यह radius हो गया, ठीक है, और length means height, यह जो है, मीटर में है, तो इसको मीटर में convert कर लेजिए, 5 upon 2 multiply 100, मतलब 5 जो है, 5 में 100 की table पढ़ लेजिए, 5 upon 100 है, और यह divide radius है, तो radius 2 है, मतलब जो है, radius निकालने के लिए, 2 से divide किया, diameter में, और 100 से 5 divided 100 हो लिखा, अब यह meter में हो जागा यह, क्या जागा, 5 upon 2 multiply 100, देखिए, यह centimeter में था, meter में convert करने के लिए 100 से divide करते हैं, और, and height क्या है, height is equal to a, height meter में, जो height is equal to a, height है, height h है, is equal to length of pipe, जो length है pipe का, length of cylindrical pipe, length of cylindrical pipe, length of cylindrical pipe, length of cylindrical pipe है, is equal to 28 meter, कितना है, 28 meter, अब यह देखिए, अब यह क्या हो रहा है, इसमें, जो hot water है, वो यू जा रहा अंदर को, ठीक है, तो hot water यू जाने पर क्या हो रहा है, सब से पहले क्या कर रहा है इसको, side वाले को क्या कर रहा है, छू रहा है, टाच कर रहा है देखो यहां चल रहा है इसका मतलब है यह कॉप्डे सर्फेस एरिया इसके अंदर देखिए आपके पास एक सलेंडर इस तरह से तो इसके अंदर घुश रहा है तो यह होट जो है वाटर इसके अंदर घुश रहा है होट वाटर तो इसको छुते तो इसका मतल कहा है find the total radiating surface अब तो इसमें कॉप्ड surface area find करना है ठीक है कॉप्ड surface area of pipe area of cylindrical pipe ठीक है जो cylindrical pipe है उसका कॉप्ड surface area find करना है कॉप्ड surface area क्या होता है 2 pi r h क्या होता है 2 pi r h what is 2 2 pi की वैलो देखो pi की वैलो starts question के starts में से यहां पर कोई नहीं है pipe value 22 over 7 लिखावा है सूर से 22 over 7 r is equal to 5 upon 2 लिखावा है multiple hundred लिखावा है ठीक है r is equal to यह है और height is equal to 28 meter है ठीक है 7 से 7 4 जा 28 7 4 जा 28 2 से 2 cancel हो गया ठीक है 2 से 2 cancel ठीक है और यह क्या आगे यह हो जागा आपका 22 है multiplier 5 है multiplier 4 है ठीक है और यह equal to कितना है यह जो है आपका meter square है divide by 100 है ठीक है divide by 100 है 2 pi r h ठीक है 7 4 जा 28 हो गया यह 2 से 2 cancel हो गया अब यह देखिए कितना हो गया यह 5 4 जा 20 हो गया divide by 100 0 से 0 cancel हो जागा ठीक है अब यह हो गया 22 टूजा 44 यह दोनों multiplier कि रहे 44 यह meter square है divide by 10 meter square है 44 में 10 जे divide करेंगे 4.4 meter square ठीक है तो यह आपका जो question कह रहा है यह लिख रहा है find the total radiating surface of system जैसे इसमें पानी किया तो इसमें कॉपनी सर्फेस यह रहा है तो यह इसका यह answer total radiating system का जो total जो है radiating total radiating surface system का यह 4.4 meter सबसे पहले क्या है diameter 45 cm रेडिये जी डिवाइड टू करना है दी पाइव पाइड डिवाइड टू करना है cm में दूसरा मीटर में तो इसको मीटर में convert के 100 से divide करेंगे ठीक है height 28 है quarter surface area दीखिए जैसे अंदर पानी जाएगा तो यह वाला area इसका area जो है इसका है क्या करना है इसका quarter surface area देखिए ठीक है इसको छूते बेजाए quarter surface area ठीक है तो quarter surface cylinder 2 pi r h यूज करना है आपको पाइड के वैले 22 over 7 यूज करना है मुटिप्ला 5 divided 2 मुटिप्ला 100 28 740 28 2 2 2 cancel अभी 22 5 और 4 है ठीक है अभी यह 5 420 लिखा में 0 0 cancel 22 जा 44 44 और या निचे 10 है तो यह divide करेंगे तो 4.4 meter square यांसर ठीक है next question है fine lateral or curved surface area of cylindrical petrol storage tank that is 4.2 meter in diameter ठीक है और height है आपकी 4.5 meter high देखे एक historical tank है ठीक है historical tank है historical petrol historical tank है इसका जो diameter है पूरा diameter है यह d given है diameter given है diameter कितना है 4.2 4.2 meter ठीक है और यह close है ओपर से ओपर से ओपर से ओपर से ओपर से ओपर से रहे इसे और नीचे से ऑपर से बंद है देखें इसमें पेट्रोल स्ट्रोरिज ये दोनों साइड से कुलोज है। है ठीक है। है अच्छा स्ट्रोड टैंक है पेट्रोल टैंक रॉजिश ईसकी हाई डाहमीटर है 42, diameter given है 4.2 meter, radius find का नहीं है, radius इसको क्या होता है वोई, D over 2 होता है, what is D, 4.2 over 2, 2 से cancel करेंगे तो 2.1 हो गया, तो radius हो गया है, 2.1 meter, ठीक है, अब यह height कह रहा है, height of petrol tank की जो height है, हो है आपका 4.5, 4.5 इसकी height है, ठीक है, यह 4.5 इसकी height है, 4.5 meter height, ठीक है, तो फर्स्ट पार्ट कह रहा है है, find cord, यह left cord, यह लेक्टर सर्फेसे, यह देखो, यह petrol tank है, अब इसमें यह close है, दोनों, इदर से भी close है, इदर से भी close है, दोनों साइट से close है, petrol tank का जो height है, वो 4.5 है, और जो इसका है, डायमीटर है, यह दायमीटर है, इसकी है, यह दायमीटर कितनी है, 4.2 है, तो सबसे पहला, फर्स्ट वी अप्ट ओल, क्या find करना है, radius find करना है, क्या find करना है, radius find करना है, radius find करना है, तो radius is 2.1, आप first part में क्या करना, find, curved surface area, यह lateral surface area, curved surface area को ही lateral surface area होता है, और lateral surface area, lateral surface area यह है, निकालना है, curved surface area यह lateral surface area, ठीक है, curved surface area यह lateral surface area निकालना हो है, formula 2 pi r h, 2 pi r, और h, ठीक है, pi की value होई, 2 upon, मदब 2 multiply, 22 over 7, r is equal to 2.1 meter, h is equal to 4.5 meter, ठीक है, यह देखे, इससे cancel हो जाएगा, 0.3 लिग लो गया, 7, 3, 021 होते है, इन सब को multiply करना है, 2 और 22, 44 हो जाएगा, 3 और यह multiply करेंगे, 4.5 को 3 से, 0.3 से, 3, 5, 15, 3, 4, 0, 12, 13, यह दो original point है, जो आगे, 1.35 meter square, अब इसको 44 से multiply करेंगे, 4, 5, 022, 4, 3, 12, 13, 14, 1 carry, 4, 1, 4, 1, 5, ऐसे इसमें भी, 0, 4, 5, यह हो जाएगा, 0, 4, यहा 9 हो गया ही, और यहां हो गया, 5, point के बाद कितने digit हैं, 2, ठीक है, यह आगे आपका, 59.40, 59.4 लिखेंगे, क्या लिखेंगे, 59.4 meter square, ठीक है, यह आपका cylinder है, जिसका diameter 4.2 meter है, height 4.5 meter है, तो सब से पहले diameter radius में इसका diameter, यहां हो गया, d divided to 42, over 2, 2.1, height 4.5, यहां लेटर surface area of cylindrical, यहां लेटर surface area, यहां कबर surface area निकालना है, तो find the surface area, और लेटर surface area 2 pi RH, 2 pi के value यहां 22 over 7, R is equal to 2.1, H is equal to 4.5, 7 seconds is 0.3, in 2 x 44, in 2 x 1.35, in 2 x 59.4 m2 का इच का लेटर सर्फेशीर है, फस्त पार्ट है, नेस्ट है, सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट में क्या कह रहा है, सेकंड पार्ट में कह रहा है, हाव मुच स्टील वा एक्षिल यू उस्ट, कितना स्टील है, तेखिय है ये, आप पेपर, जो है, क्या बना है, यह जेके, पेपर था, यह सीट है, ओ जैसे, आम ने उस से पता है, कितना से का साप है, तो इस से क्वानें के अब बनाने है, तही क्ण में कुछ कतान के, इस सांब और मिजब कर सकते हैं, इसको एक सिलिंडिकल पाइप इस तरह से सिलिंडिकल पाइप बनाने में इसका देखिए इसको बनाया हमने तो यह सिलिंडिकल पाइप बन गया है बन गया नहीं बन गया तो यह पे जो है एक सीट है इस सीट जो है रेक्टेंगल सेप में है अब इसको हमने क्या करना है उसके में बना दिया स्क्या सिलिंडर की सिर्फ में इस तरह से यही सीट यह बनी है से लिए सेखने सें ठीक तो इसकी जो इसटीट को पाटने पर क्या होता है इसका वन अपान ट्री जो है वो कहीं से 1.12 इसका क्या हो जाता है 1.12 हो जो है इसका westage हो जाता है ठीक है और ये टोटर मालने जाएंब इसको मालने थे कि ये जो है इसका क्या तो बाकि 1.12 westage होने के बार total surface area find करना पड़ेगा ठीक है तो सब से पहले total surface area find करना पड़ेगे तो यह जो है क्या चीजे इसमें वद्पो आपका एकितार ऑप का अधार। हैं तो इसमें आपके गुर। कण्यों नगार करिं। hawai. हम लिखेंगे अभाव案 पार्ट अलेड। अभक क्या तर्ड। आय। एं स्क्रकक्त। आप्श posters का एक्षिए यह स्टान शोंट एक्षिए मिट्र आप्षिए आप्शल उभी एक्ष्वें रस बिरसे गंडर और अप्ड़ बोल रहा हूं how much steel was actually used, if 1 upon 12 of the steel actually used, actually 1 upon, इस total में से 1 upon 12 wastage हुआ है, used was wastage, यह wastage part 1 upon 12 wastage है, 1 upon 12 part wastage हुआ है, और वो x upon 12, जो x square total हमने seat का area माने है, और उसका 1 upon 12 के हुआ है, wastage हुआ है, ठीक है, तो इसमें area जो है, इसका area of the steel wasted in making the tank, ठीक है, area, क्या लिखा, area of the tank, area of the tank, क्या tank area of the, आपका area of the steel wasted, जो steel, area of the steel, इस्टील का जो area था, इस्टील का area था, वो west हुआ था, in making, जो टैंक बनाया था, in making, क्या बना रहे हैं, इसी से घुमा करके, आपका tank बन रहा है, ठीक है, तो area of the steel, area of the steel wasted in making tank, in making the tank, in making the tank, ठीक है, ठीक है, टैंक बनाने के लिए, क्या रहे हुआ, वेस्टेज कितना है, 1 upon 12, 1 upon 12, of x, x meter square का 1 upon 12 हो जाए, क्या हुआ, वेस्टेज हुआ, तो 1 x upon 12 ये लिखा, 1 upon 12, multiply x, ये x upon 12 हो जाए, x upon 12, ठीक है, x upon 12 हमारा वेस्टेज हुआ, x upon 12 है, ठीक है, 1 upon 12, x जो है, 1 upon 12 वेस्टेज हुआ, तो x upon 12 हुआ, इतना पार्ट इसका वेस्टेज हुआ, अब हमार पास कितना इस्टेज बचा, जो की यूज वा, जिससे cylinder बना, ये cylindrical storage tank बना, ठीक है, cylindrical storage, tank बना, तो वो जो है, area therefore, कौन्च ए एरिया है, area of the steel, जो used हुआ है, area of the steel used, इस्टील यह यूज हुआ है, इस्टील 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 यूज हुआ है, पूर मेकिंग टैंग को टैंक बनाने के लिए जाना है यह यू जंग है वो पुम्र शेंग photography तो तो यह यह क्या होगा आपका पॉरत अपम जाही समय से एक्षब of steel wastage in making the tank waste कितना 1 upon 12 वा तो 1 upon 12 वा एक्स एरिया of steel used for making tank x में से जोई x लिया इस में से x upon 12 माइनस किया ठीक है तो माइनस करते हैं तो क्या हो जाएगा माइनस करने से यहां हो जाएगा आपका 12 x वो लखेंगे यहां पर और इस में से x माइनस कर देंगे तो यह हो जाएगा 11 x upon 12 मीटर स्क्राइब यह से हमने क्या बनाया है इसी से हमने टैंक बनाया है 11 x upon 12 मीटर स्क्राइब से आपने इसी से जो seat थी इस seat को जो है आपने क्या किया इस seat को 1 upon 12 वेस्टेज हो गया जो बाकी बचावा था उस बचावाए वेस्टेज है क्या है यह 11 upon 12 है इसी से टैंक बनाया है ठीक है तो इसी से टैंक बनाया है यह जो है यह आपका बचावाए 1 upon 12 माइनस करने पर यह बचा ठीक है है आप इसका जो है जो बचावाए सको total surface area find करना है तो इसका हो गया जो गया जो है यह यह उसी का हो गया जो इससे बनाया है total surface area of tank total surface area of tank यह टैंक का total surface area निकाल रहे है ठीक है तो total surface area of tank क्या हो जाएगा is equal to हो जाएगा 11 तहीं रह जाएगा 11 x upon 12 है meter square अब total surface area of tank क्या होता है यह formula होता है 2 pi r h plus r ठीक है देखे इधर से भी बन्दा है इधर से भी बन्दा है यह total surface area है देखो total surface area होता है plus दोनों का area of upper side area of below bottom side area यह वाली side का area और यह वाली side का area और यह कब्र surface area है 2 pi की value 22 over 7 r is equal to 2.1 2.1 है आमिने निकाली तो 2.1 h is equal to 4.5 है plus 2.1 है ठीक है 2.1 है ठीक है और यहाँ पर meter है यह दोनों air कर दो गया इससे cancel हो जागा 0.3 है ठीक है यह 44 हो जागा 44 multiply 0.3 meter यह दोनों air करेंगे तो क्या होगा 6.6 meter हो जागा 5 1 6 4 2 6 हो गया ठीक है यह 3 हो मुटिप्लाय करोगे आप 44 को यह जो को 44 मुटिप्लाय है 0.3 3 4 जा 12 3 4 जा 12 13 कितरा आ रहा है 13.2 13.2 है उसको 6.6 से मुटिप्लाय करना है 6 2 जा 12 1 6 3 जा 18 190 6 1 जा 6 17 ऐसे 2 हो गया 9 हो गया 7 हो गया यह 2 हो गया यह 8 हो गया 11 हो गया यह कितना 11 यह 17 हो गया ठीक है और यह 8 हो गया कह रही है प्वैन के बाद 2 डिजित है तो यह हो जाएगा 87.12 meter square देखिए यह जो है वो एरिया है टोटल सर्फेस एरिया है यह बना अब इसका इस सीड से आप क्या अगरना इस स्टील की सीड से आपने यह सेलिंडर बनाया इसका 1 अपन टू जो है यह क्या हो गया वेस्टिज हो गया तो बचा वाया यह वाला और इसी से यह बना टोटल और इसका टोटल सर्फेस एरिया है दोनों एकवल होंगे दोनों एकवल आए है यह यह इस उकल टो टोटल सर्फेस एरिया यह जो इससे वेस्टिज होने के बाद यह बचा इसी से से शनेंडर बना और इसी से टोटल सर्फेस एरिया एक्स पांड प्रम मीटर स्कारीज को लो दिस एक्स यह वे दिखो यह ही है 11 एक्स ओवाड ठाल ठीक है जैसी एक्स फांड करेंगे एक्स पांड प्रम टू ठीक है 87.12 87.12 है यह 87.12 यह होआ 12 जो आपका नुमेरेतर हो जाएगा और 11 आपका नीचे हो जाएगा ठीक है अब 11 की टेविल आप 11 की टेविल आप पड़ सकते हो ठीक है 11 की टेविल आप 11 से 87.12 है ठीक है, 87.12 है, इसमें आपको डिवाइड करना है, 80, 11, 7, 77, 0, 1, 11, 90, यहाँ पर पॉइंट यूज होगा, 11, 90, 99, ठीक है, यहाँ पर 2 आ रहा है, अगला क्या जा रहा है, 9 जा होगा, अगला क्या रहा है, 2 आ रहा है, 11, 2 जा 22, इतना रहा है, इससे कैंसिल हो करके, इससे कैंसिल हो करके आ रहा है, 7.92, ठीक है, 7.92 है, इसको 12 से मुल्टिप्लाइ करना है, ठीक है, 12 से आप मुल्टिप्लाइ कर सकते हो, 224, 2918, 2714, 15, 122, 199, 177, 4, 10, ये 15 हो गया, ठीक है, ये 10 हो गया, ये 10 हो गया, 10 हो गया, ये आपर कहरे होगा, 789 हो गया, पॉइंट के बाद दो डिजित है, ये आए आपका, ये दोनों मुल्टिप्लाइ करके, क्या कहते है, 7.92 मुल्टिप्लाइ 12, 7.92 मुल्टिप्लाइ 12 विजी उकल डू, 95.04 मेटर स्क्वार, एक्चॉल जो एरिय था, एक्चॉल सीट जो थी, उसका था, 95.04 मीटर स्क्वार, ठीक है न, ये एक्चॉल थी, ये कह रहा था है, इसमा, how much steel was actually used, ठीक है, तो how much steel was actually used, actually इतना used हुए, therefore, actually used steel है, 9. therefore, जो actually used, जो है, steel है, area of actually, जो steel used हुए, steel used हुए, है, used, वो कितना हुए है, 95.04, ठीक है न, यह कह रहा है, how much steel was actually used, if 1 upon 12, 1 upon 12 इसका वेस्ट इस गया था, मैंने का था, इसीड थी, इसका 1 upon 12 क्या हुआ था, वेस्ट इस गया था, ठीक है, टोटल हमने इसका x meter square इसका area माना था, इस में से 1 upon 12 इसका जो है, निकाल करके तो minus करके तो यह निकला था, इसका total surface area मैंने काला था, total surface area किसका निकाला था, cylinder का total surface area निकाला था, और हुआ है था, 87.12, और फिर 11 x upon 12 is equal to 87.12, x is equal to 87.12, यह point है, 12 divided by 11, 11 से जैसे divide करें, 7.92 वा, multiplied 12, multiplied 12 कर 95.04, area of actual, area of actually still used हुआ, 95.04 meters square, है यह answer है, 5.なるほど से यह predictive फिर प्रेश करेंगा करें .. 00, – 16, 12, 25, yak Word 2 तो भी यह था बता है,